घृत्व में बोट ही ग्रेट लीडर को में बुलाणा चाहता है, ओपाज लीडर हमारे ढूक्टर रास और या तो आप सब तालियों की व्हेडिवे साथ स्वागत करें के इस मंच पर मौजूद मैं भविश्य के क्रोडपती नहीं कहूंगा आज शब्द नहीं की शब्द इस्तिमाल करूंगा इस मंच पर मौजूद बहुत ही काबिल काबिल लीडरों का मैं दिल से दिल की अनंत गहराईयों से स्वागत करता हूँ दोस्तों हां जी हरपरीद जी आप बीच में बोल रहे हैं बोली इदा नहीं सब्सक्राइब करते हैं स्वारी ओके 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 दोस्तों यहां पर तमाम तरह के मैडम अपना माइक बंद कीजिए इस मंच पर तमाम तरह के बड़े छोटे हर तरह के रैंक वाइज लीडर और एजुकेशन अनुसार भी जो लेट आये हैं उनके पास हो सकता है थोड़ी हो जो पहले से आये हैं उनके पास ज्यादा हर तरह के तमाम तरह के लोग इस मंच पर मौजूद है दोस्तों मैं एक ही बात कहना चाहूंगा इस मंच पर जितने भी लोग मौजूद है उनमें से कोई भी परसन सामने आए अगर वो positivity गिनाना चाहे वो 10 positivity गिनाए तो मैं 10 negativity गिनवा दूँगा अगर वो negativity गिनवा आए तो मैं 10 positivity गिनवा दूँगा ये माइने रखता ही नहीं है कि क्या होगा या क्या नहीं होगा बस एक चीज़ को आप ध्यान में रखिए इस लाइन को ध्यान में रखिएगा कि मैं भला हार क्यों मानूं मैं भला हार क्यों मानूं जग अभी जीता नहीं मैं अभी हारा नहीं दोस्तों सिस्टम ने ना तो clear इसके अंदर ये लिखा है कि सिर्फ और सिर्फ वही लोग seed funding कर पाएंगे DP से जो BUSD से करेंगे ना उन्होंने ये लिखा है कि BUSD से करना अनिवारिय है ना उन्होंने ये लिखा है कि DP से केवल और केवल DP से होगी अभी जो सिस्टम ने हमें time limit दी है तब तक का हमें wait करना चाहिए मेरी आप से ये राए खेर दोस्तों आज हम ना तो PVC meta के बारे में बात करेंगे और ना ही परलवाइन के बारे में बात करेंगे क्योंकि सुबह से शाम तक PVC META के बारे में परलवाइन के बारे में ही बाते होती हैं लेकिन जो बाते करूंगा वो है भी परलवाइन की बाहर की बाते नहीं है और उसका सीधा effect हमारी जेब के उपर पड़ा है हमारे पेट के उपर पड़ा है हमारी थाली के उपर पड़ा है आज मैं उन बातों को यहां रखना चाहूँगा हाज आज की डेट में आज इस वक्त हम परलवाइन के ग्रहन या यूं कहें कि पनोती के बारे में हम बात करेंगे दोस्तो जितने भी लीडर यहां पर मौजूद है हर किसी ने अपनी कैपस्टी के उनसार परलवाईन में काम किया है कुछ ने दिल से कुछ ने जान से, कुछ ने दिमाग से कुछ ने दिखावे के लिए काम किया है कुछ ने तूट के हद से ज़्यादा तूट के काम किया और कुछ लोगों ने डूब के काम किया किस सिस्टम के अंदर जिनों ने डूब के काम किया है वो बिल्कुल तल तक गए हैं उस तलाब के उन्हें क्या मिला उदर सीपियां पथर और पथर भी असली नहीं नकली पथर जिन लोगोंने डूब के काम किया था उन्होंने उन नकली पथरों को देखा सब कुछ देखा अब्जर्व किया और फिर उन्होंने पिहास लिखा व्यक्ष्यान लिखा और मैं मानता हूँ कि वो जो उन्होंने लिखा जो कहा वो जूठा नहीं था दोस्तो आज मैं आपको एक रंगे सिहार की कहानी सुनाऊंगा सिहार होता है ना कुट्टे जैसा उसकी कहानी सुनाऊंगा उमीद करूँगा आपने सुनी है लगते हैं नहीं सुनी होगी गिदड़, CR गिदड़, दोस्तो एक कुट्ता था, वो CR-ों की बस्ती में जाता है, देखता है, कि यहां तो वो बहुत मजे कर रहे हैं, लेकिन वो कुट्ता, उनके बीच में शामिल होने के लिए जब जाता है, तो वो देखता है कि मेरे में और इनमें डिफरेंस है, स्किन क का डिफरेंस है, वो कुट्ता एक पेंटर के पास जाता है, कहता है, मुझे जो पैटरन इनकी बोड़ी के ओपर बनावा है, वो पैटरन मेरी बोड़ी पर बना दो, जिससे में इसे मिलता जुलता लगू, उस कुट्ते ने वही पैटरन अपनी बोड़ी पर बनवा लिया, और वो उनके बीच में रहने लगा कुट्टा वैसे भी समझदार होता है और कुछ ना कुछ तो अलग था ही सियार में, गीदर में और कुट्टे में अलग था लेकिन पैटरन दिखने में एक जैसा था वो उन लोगों के बीच में गया और अपने आपको सुपीरियर दिखाने लगा अपने आपको वहां का राजा कहलाने लगा जो वो सियार थे वो भी क्योंकि हर तरह के लोगों होते हैं चम्चा टाइप हर जगे होते हैं उन्होंने भी उसे अपना गुरू मानना शुरू कर दिया लेकिन उसी CR community में बहुत से CR ऐसे बीते जिन्होंने ये objection उठाया कि ये कल का आया हुआ बंदा, कल का आया हुआ ये CR, नकली CR, हमारे बीच में राजा क्यों बना लेकिन कुछ उस नए CR का impression, कुछ दरावा, जिसकी वज़े से उन दूसरे लोगों की आवाज को दबा दिया गया लेकिन कहते हैं कि सत्याई हमेशा आगे आती है, एक दिन हुआ उपर वाले ने जब परदा फास करना था, बारिश पुई और वो जो गीतर था, CR था, नकली CR वो बहार रह गया, उसकी बॉड़ी का सारा पेंट निकल गया जब सभी लोगों ने देखा कि ये नकली है, तो सभी ने उसको नोच खाया सभी उसके पीछे लगे, तो वो वहाँ से भाग खड़ा हुआ किसी ने कहीं से काटा, किसी ने कहीं से काटा, आज तक उस CR का नहीं पता है कि वो कहा गया दोस्तों हमारे सिस्टम में भी बहुत सारे रंगे सियार है, जो खुद को सिस्टम का ब्रह्मा, विश्णु, महेश, न जाने क्या क्या कहते हैं लोगों ने भी उन्हें सिस्टम का ब्रह्मा, विश्णु, महेश, समझा और उसी ब्रह्मा, विश्णु, महेश, ने खुले मंचों से अच्छे जो लीडर थे, काम करने वाले लीडर थे, उनके और एलिगेशन लगाने शुरू कर दिया, भगाना शुरू कर दिया, दबाना शुरू कर दिया, और वो लीडर कौन, जो जनता की अवाज उठा रहे थे उस जन्ता की अवाज को दबा दिया सिर्फ किस वज़े से खुद को सिस्टम का चहरा बनाने के चक्कर में आप सभी वाकिफ है इन सभी घटनाओं से और उसका नतीजा आप देखी रहे हैं कि आज हम किस कगार पर है वरना जब तक वो सियार नहीं आये थे तब तक सिस्टम बहुत ही सिस्टेमाटिक धंग से चल रहा था दोस्तों कुछ लोगों को पर्षंसा सुनना पर्षंसा करवाना बहुत अच्छा लगता है मैं आपको एक रियल घटना बताता हूं एक व्यक्ति है जिसे मैं बहुत अच्छी तरह से जानता हूं उसकी छोटी छोटी चीजों को जानता हूं बारिकियों को जानता हूं क्योंकि मैं कभी भी सुनी सुनाई बातों पर विश्वास नहीं करता मैं उस व्यक्ति के साथ रहा हूं उसकी हर चीज का बारिकियों से अब्जर्वेशन किया है और दोस्तों क्या कहूं कि वो मेरी ही कम्यूनिटी का परसन है हद तो तब हो गई जब उस बंदे ने अपने नाम के आगे डॉक्टर शब्द का इस्तिमाल करना शुरू किया हम लोग भी उसे डॉक्टर ही समझते थे और डॉक्टर सहा भी कहते थे लेकिन मेरी आखे उस दिन फटी की फटी रह गई जिस दिन मुझे इस घटना के पीछे की सारी की सारी वास्विक्टा पता लगी कि एक आदमी वो आदमी जिसे लोगों का करजा देना था यह वास्विक्टा है दोस्तों मैं अपने शहर की बात बता रहा हूं लोगों को करजा देना था लोग उसके घर करजा मांगने के लिए आते थे तो वो करजे से चिपने के लिए उन लोगों जो उनसे पैसा मांगने के लिए आते थे उनसे बचने के लिए उनसे परेशान होकर वो बाबा राम देव के आशरम में चला गया दोस्तों दोस्तो हराम की रोटी तो लंगर में भी नहीं मिलती तो वहाँ भी कम से कम दरियां तो बिछानी पड़ती है दो दिन उसे हराम से रोटी मिली तीसरे दिन तो वहाँ भी काम करना था उस आदमी ने रसोई में सबजियां कटवाई, खाना बनवाया आशरम में ज़ाडू लगाई और अपना जो अज्यातवास का टाइम था उसे वहाँ पाटा कि लोग तब तक थोड़ा ठंडे हो जाएंगे और आपने सुनाई होगा कि खरबुजे को देकर खरबुजा रंग बदलता है उसने वहाँ रहते हुए ज़ाडू पोचा करते हुए चार चीजे चार बिमारियों के बारे में जान लिया और तैयार हो गया हमारा एक MBBS जोला चाप नैच्रोपैथी डॉक्टर जो खुद के लिए तो खतरा था ही था साथ में समाज के लिए और मरीजों के लिए भी खतरा था क्या को हूँ मैं उस बंदे के बारे में कुछ नहीं कह सकता दोस्तों मैं परलवाइन के बारे में बात करना चाहूंगा कुछ लोग परलवाइन में ऐसे आए पिछले तकरीबन 6-7 महीने से कहूँगा मैं वो ऐसे आए कि उन्होंने परलवाइन की छमाही, बरसी, सारे की सारी यानि कि सारा उसका वाइंड अप करने का समान साथ लेकर आए उन्होंने साम, दाम, दंड, वेट, सारी नीटियों को अपनाया खुले मंचों से लीडरों को गदार, कमीने, कुत्ते, शब्दों का परियोकर किया दोस्तों एक ऐसी धारना बना दी, ऐसा महोल बना दिया परलवाइन के अंदर कि परलवाइन में मैक्सिमम लोग गदार है, ऐसा महोल बना दिया कि वाके में परलवाइन में एक वही एक धरमात्मा है और मैक्सिमम लोग गदार है, कुत्ते है, कमीने है, हर जगे ही बाते चलने लगी क्या आप ये नहीं मानते कि इन बातों का सिस्टम के उपर भी इंपेक्ट गया होगा, परभाव गया होगा, ये बाते सिस्टम तक भी पहुँची होगी दोस्तों भोईश्यवानियां तो बहुत की गई, बहुत जूटी बाते की गई, जूट के परमानु बम छोड़े गए, मगर एक भी वो जूट का बम नहीं फटा इन लोगों ने सिस्टम का चेहरा बनने के चक्कर में उस लालच में लोगों के मान सम्मान को भी आहाद पहुँचाने से बाजनी आई ये लोग दोस्तों मैं तो उन लोगों का, उन मंचों का दिल से सुक्रियादा करता हूँ जिन्होंने ऐसे गंदे व्यक्ति के दुआरा जो नेगटिविटी का माहौल बना रखा था, उसके अंदर भी पॉजिटिविटी की रहा दिखाई लोगों को, पॉजिटिविव बना कर रखा लेकिन उन दिल से काम करने वाले लोगों की बातों को दबा दिया गया, उपर नहीं आने दिया गया और खुले मंचों से बार बार जूट पे जूट जूट पे जूट परोशा गया, तिर्फ उस जूट को सच साबित करने के लिए और दोस्तों ये ज़्यादा दिनों की बात नहीं है हाल फिलहाल की आपको बात बता रहा हूँ कि सरेम मंचों पर यहां तक कहा गया कि परलवाइन अब लोगों से सामान प्रोड़क्ट बिकवाएगा दोस्तों ग्यान की बात सीखने के लिए पढ़ाई की जरूरत होती है खेरात में नहीं मिलता ग्यान और खेरात में पढ़ाई नहीं मिलती पढ़ाई और ग्यान दोनों एक ही सिख्के के दो पहलू है और ये फ्री में नहीं मिलते मोल नहीं आते, यह कमाये जाते हैं, एक दिन में नहीं मिलता। मुझे ज्यादा तो अचंबा उस वक्त हुआ जब टोकन बर्निंग की बात चली। उस शक्स को यह नहीं पता कि टोकन बर्निंग होती क्या है। कि जब हम फार्मिंग के अंदर 24 पीवीसी मैटा लगा रहे हैं, चोबिस पीवीसी मैटा को ब्यूसडी में कनवार्ट करके लगा रहे हैं। और जब वह आउटपुट निकलता है। आपका 800 दिन में, 400 दिन में, 600 दिन में निकलता है। तो आपके जो आपने 24 पीवीसी मैटा लगाए हैं, फॉर एक्जमपल 24 के 24 नहीं आते हैं, वह कम होकर आते हैं। वह क्या वह बर्निंग है, वह बर्निंग प्रोसेस है, आटो बर्निंग है वह उधर, पर्लवाइन के लिए के अंदर यह सिस्टम नहीं है कि जैसे किसी भी crypto में burning करनी होती है जितनी भी amount की burning करनी होती है जितनी quantity की burning करनी होती है उसे किसी भी trust wallet में डालके और उसकी जुक्की है उसको destroy कर दिया जाता जिससे कि वो कभी भी system में शामिल ना हो लेकिन उस great आत्मा की नजर में token burning का मतलब था कि चूले में लकडी जलाओ और उसमें token रख तो वो जल जाएगा वो बर्निंग हो जाएगा दोस्तो मैं आपको एक शलोक सुनाना चाहूँगा यहां मुझे एक शलोक याद आ रहा है संस्कृत का है आप सभी लोगों ने सुना भी होगा यह शाम ना विद्या ने तपो ने दानम यह शाम ना विद्या ने तपो ने दानम ना ज्यानम न शीलम न गुणो न धरने अगर हिंदी में इसका सरलार्थ किया जाए तो जिसके पास ना विद्या है ना ज्यान है ना तप है और ना दान देने के लिए उसके पास कुछ है ना ज्यान है ना सेहन शीलता है अब गुणों से भरा पड़ा है धर्म के बारे में नहीं जानता धर्मी भी है वो आदमी इस धर्ती के उपर बोध से जादा कुछ नहीं है और वो आदमी के रूप में पशु के समान यहां चर रहा है ऐसे ऐसे लीडर है यहां पर दोस्तों ऐसे ऐसे दोस्तों अब ये सिस्टम के रहनुमा जो अपने आपको खुद सिस्टम का रहनुमा बताते थे सिस्टम के ब्रह्मा विश्नु महेश कहते थे अब खुले मंचों से डीपी बेच रहे हैं पीवीसी मैटा बेच रहे हैं कि मैं आपको सस्ते में दिलवाऊंगा, मैं आपको जायज दिलवाऊंगा क्या इन रहनुमां का यही काम रह गए, यही उकात रह गए इनकी कभी रहनुमा बोलते थे कि मुझे किसी की जरूरत नहीं है और आज वही रहनुमा लोगों से भीक मांग रहे हैं कि मेरे साथ फार्मिंग कर लो दोस्तों पोल खोल मंच के उपर आज तक 20 तारिक को इसको एक महीना होगा और अब वो टाइम है जब लोग मारा मारी करते फिर रहे हैं फार्मिंग के लिए मेरे साथ कर ले मेरे साथ कर ले लेकिन पोल खोल मंच पर किसी भी लिडर ने अभी तक किसी को अप्रोच नहीं किया है क्योंकि यह मंच जो बनाए गए है यह ज्यान देने के लिए बनाए गए अपना पेट भरने के लिए नहीं बनाए गए है कि जो मासूम जनता जनार्दन आपके पास ज्ञान की इच्छा से आती है आप उन्हें इधर उधर भटका कर अपने फाइदे के लिए इस्तेमाल कर लो दोस्तों मैंने बहुत सी फैक्टरियों को तबाह होते हुए देखा है जो फैक्टरियां जो बिजनस बहुत धडलने से चल रहे थे मैंने उन्हें तबाह होते हुए देखा है उन कंपनियों को क्यों कि उस कम्पनी के अंदर जितनी भी कम्पनी थी सभी की सभी अपनी पूरी लगन से काम में लगी हुई थी काम करने के लिए अपने टार्गेट को अचीव करने के लिए लेकिन उन्हीं लोगों के बीच में से कुछ लोग उठकर आते हैं और अपने पाइदे के चक्कर में सारे का सारा सिस्टम ही खराब कर देते हैं उन लोगों का वो लोग उस गरीब जनता कम्यूटी के अपने फाइदे के लिए अपने फाइदे के लिए दो डटसा वाद नहीं आरी माइक बंद हो गया आपका उस तो सोरी सर सोरी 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 अपने फाइदे के बाद नहीं बोले सर आपकुछ भी आखलास्ट वर्ट थे आपके अपने फाइदे के लिए वो लोग अपने फाइदे के लिए उस community के बीच में misconception फैलाते हैं ऐसी वैसी धारणा फैलाते हैं और आप ही के बीच में धारणा फैलाकर आपकी थाली में से खाना तो रोटी छीनते हैं और आपको पता भी नहीं लगता आपके बच्चो के दूद की बॉटल में से दूद छीन लेते हैं, लेकिन आपको पता नहीं लगता, पता कब लगता है जब उसका result आता है दोस्तो उन लोगों को पहचानो, हो आप लोगों के बीच में है कल आपकी ठाली में से रोटी छीनी जाएगी, आपके बच्चे की बॉटल में से दू छीना जाएगा और ऐसा कही ना कही हमारे साथ हुआ है उन कुछ लोगों की बज़े से ये दिन हमें देखने को मिला है अगर वो कुछ लोग ही शुरू से ही मिसकंसेप्शन ना फैलाते तो सारी चीज़े सेटल थी, सारा वर्क सेटल था दोस्तों मैं टोपाज रेंक पर हूँ मेरी 10 ID, Quartz और सभी की सभी Emerald तोपाज वाली भी और Quartz वाली भी Coral, Onyx, Pearl का पता नहीं कितनी है मैं दो-ती दिन से मंच पर नहीं आ रहा हूँ आप समझ रहे होंगे, मैं सभी की कल्कुलेशन में लगा हुआ था ये 200% मिलने से पहले मैं फक्र से सीना चोड़ा करके ये बोलता था कि मैंने 200 क्रोड, 300 क्रोड, 400 क्रोड, 800 क्रोड, 1000 क्रोड का काम कर दिया है आज नहीं तो 10 दिन के बाद वो मेरी जेब में आएंगे मैं इतने क्रोड का मालिक बनूँगा लेकिन आज ये शब्द बोलते हुए मेरी जुबान लड़ खडाती है कि मैं बनूँगा या नहीं बनूँगा सिर्फ उन लोगों की बज़ेशे मगर मुझे आज भी यकीन है मैं ऐसा मानता हूँ ये मेरी निजी खुद की राय है कि सिस्टम में आज भी 24-25 तारिक जो भी सिस्टम में दिये हैं वहां तक बहुत कुछ आ सकता है और मैं मानता हूँ की आएगा और जो सपने हमने देखे हैं वो सारे के सारे पूरे होंगे दोस्तों मैं इस मंच्स के मार्ध्यम से इस सिस्टम के इस सिस्टम से एक मार्मिक एक पॉलाइट रिक्वेस्ट हमबल रिक्वेस्ट कहूंगा कि मैं वो रिक्वेस्ट करता हूँ कि इस सिस्टम हमारी थाली बच्चों की बोटल हमारे भविश्य को देखते हुए जो भी सिस्टम कोई कदम उठाए कोई भी प्लानिंग बनाए वो 25-24-25 तारिक तक मैं चाहता हूँ कि हम जो 85 लाथ लोगों की कमुनिटी है उन गंदे लोगों की बात नहीं कर रहा है जो दो-चार गंदे लोग हैं जिन्नों पूरे के पूरे मचली ने तराब गंदा कर रख़ा है उस गंदी मचली की बात नहीं कर रहा हूं दोस्तों हम लोगों की थाली हमारे भविश्या को देखते हुए कोई भी परलवाइन सिस्टम फैसला लेता है तो इन कंडिशन को देखते हुए ले जो भी उन्होंने डिसिजन लेना है या ले चुके हैं जो उन्हें 25 तारिक को क्लियर करना है मेरा सिस्टम से सिर्फ और सिर्फ इतना ही अनुरोध है कि उन गंदे लोगों की तरफ ध्यार ना दे जिन लोगों ने सिस्टम की बैंड बजा दी पिछले 10 महिने में और तमाम कम्यूनिटी की तरफ से 85 लाख लोगों की तरफ से मेरा परलवाईन कम्यूनिटी सिस्टम से अनुरोध है कि वो हमारी भावनाओं को देखते हुए हमारी वर्किंग को देखते हुए जो भी डिसिजन ले हमारे भविश्य को देखते हुए ले दोस्तो मैं इससे ज़्यादा नहीं कह पाऊँगा और इनी शब्दों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम भी देना चाहूँगा अगर मेरे शब्दों से यहाँ पर मौझूद किसी व्यक्ति को ठेश पहुँची हो तो मैं दिल से अक्षमा चाहूँगा पर्लवाइन के परती मैं पॉजटिव था पॉजटिव हूँ पॉजटिव रहूँगा और मुझे ये लगता है मेरा अंद्रूनी विश्वास है कि सिस्टम हमारे साथ कभी गलत नहीं कर सकता नहीं कर सकता नहीं कर सकता जै पर्लवाइन जै पीवी सी मेटा इनी शब्दों के साथ मैं अपनी वाणी को ग्राम दोंगा और मंच को हैंड ओवर करना चाहूँगा धरमपाल मीना जी को थैंक यू सर मुझे मंच पर इतना समय जबर्दास बहुत ही मार्मिक बात बताई आपने सर बहुत ही मार्मिक बात बताई सब के लिए यह मैं भी कहुँँगां बिल्कुल मैं पूरी तरह सह्मत हो सर आपसे है कि हुए सर तैंक यू सर दोक्टर वाद सर आपके छेचिंट में अपना नंबर दिया थोड़ा सा बात कर ली जगा सर जी बहुत जरूरी बात करने हैं आपसे जी सर जरूर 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 चलिए सेरिंग की कड़ी को आगे बढ़ाते हुए मैं थोड़ा सा हमारे बीज में गोपाल सर आई गए वेशे आद तवेत खराब थी तो दो सब्द के लिए मैं गोपाल सर से भी अरजी लगाऊँगा कि अपने दो मिठे प्यारे बोल इन सब के बीज में आके रखें तो सब की तालियों की गड़गडार के साथ गोपाल सर से विंती करूँगा कि गोपाल सर आए और अपने सब दर किये अब आपका कि थेंक यू बहुत बहुत दन्यवाद बहुत बहुत अभार कि आपने मुझे इस मंच पर मुका दिया और आपके इस स्वागत से मुझे भी मोटिवेशन इतना मिला है कि मैं रजाई के अंदर लेता हुआ था सिहत खराब थी और मैं तुरंत उटकर खड़ा हो गया हूँ और जमीन पर खड़ा हूँ और मैं क्योंकि जब मीटिंग में होता हूँ एक्टिव होता हूँ दोस्तो मैं कभी कपड़े वजाई चद्दर लेकर नहीं होता हूँ अगर कुछ करना है तो बी एक्टिव अधरवाइस लेफ्ट इस महान मंच को नमशकार प्रणाम चन्वंदन करता हूँ सबसे पहले में इस मंच के फाउंडर लिडर्स मेरे छोटे भाई दरमपाल जी मेना डक्टर राज पमन जी काल्रा मेरे बड़े भाई रामचस जी सुनी राम प्रित्सर शोख जी बाजपेई मंच के को फाउंडर्स अनिल ब्रेशना जी गोबिंद जी परमप जी और अब लगातार इस काजिया में सही हो कर रहे जुनेजा जी दिपक बाटिया जी आप सब को सरनमशकार परणाम और आपका बहुत बहुत आभार कि अपने कीमती समय में से समय निकाल कर आप इस मंच को चला रहे हैं बहुत से लोगों को जानकारिया दे रहे हैं इसके साथ साथ मंच पर विराजमान सभी साथियों को मैं एक साथ परणाम नमशकार चड़न बंदन करना चाहूंगा आज समय भी काफी ज़्यदा हो गया है और मैं भी थोड़ा स्वस्त था तो थोड़ा इतना समय खड़ा नहीं हो पाऊंगा आज जमीन पर तो सभी को एक साथ नमस्कार प्रणाम चड़न बंदन आज मंच पर विराजमान मेरे भाई मेरे सखा डक्टर सुरंदर जी पंचकुला से जो एज हेल्थ इंस्पेक्टर सेवा ने बारे हैं मैं उनको भी नमस्कार प्रणाम चड़न बंदन करता हूं और सरापका इस मच पर आप पहले भी आते हैं और आज भी आये हैं बाई साब मेरे भाई हैं छोटे भाई हैं आपका स्वागत भी करता हूं दोस्तों आज बहुत सी बाते हुई जानवर्दक बाते हुई दोस्तों बैड डेली बोलता था आज मैंने सोचा था आज मैं नहीं बोल पाऊंगा सेहत के कारण से अधर वाइज तो कोई कारण होई नहीं सकता कि ना बोल सकें लेकिन आज मैं ग्यान की बातें सुनकर ग्यान लेना चारा था और मैंने लिया नहीं दोस्तों आज के मंच पर बहुत सारी बाते हुई ग्यान वर्दक बाते हुई बहुत जबरदस्त हुई लेकिन मैं एक बात आपसे कहना चाहूंगा सबी की बातों में बहुत दम था और बहुत जबरदस्त बाते सामने आई लेकिन मैं आज बीच में भी दो मिंट के लिए बोला था और शायद आपको लगा हो कि गुपाल सर नेग्टिव बात कर रहे हैं और आप गुपाल सर ने कहा कि ऐसा मत बताई है दोस्तो मैं बच्पन से सुनता आया हूँ कई बार समय की रजाकत होती है कि एक चुप सो सुख दोस्तो अपना परलवाइन सिस्टम कल भी हमारे लिए आदर्श था शक्ति का प्रेज़ना का और मोटिवेशन का पुंज था आज भी है और कल भी रहेगा आज डाक्टर राज जी ने कुछ बाते कही कुछ वैथा सुनाई उन्होंने कुछ अपनी कम्यूनिटी की बात बताई उसमें कुछ एक एकजामपल दिया एक दो एकजामपल और दिये इनकी ये बाते जो थी ये क्यों आई दोस्तो ये नेगटिव भाव की बाते नहीं थी बलकि ये पोजटिविटी को बढ़ाने वाली बाते थी मैं आपको इसके बारे में थोड़ा आग्या बढ़ाना चाहूँगा दोस्तो हम कहीं जा रहे हैं रास्ते में एक सिर्फ रावेक्टिय हमें तकर गया उसने हमारी पांच मिन का समय खराब कर दिया और हमारी बस बस्टैन से निकल गई और हम बस पकड़ने में ऐसमर्थ हो गई बस का समय खराब चे बजे और हम सवा चे बजे बस्टैन पर पहुंचे पंदरा मिन्ट खराब हो गई और दोस्तो बस निकल गई और उसके बाद में हमने या तो अगली बस पकड़ी अगर टाइमिंग था तो अधरवाइज लिफ्ट ले और हम आगे बढ़े हैं दोस्तो जब आगे बढ़े तो हम डेस्टिनेशन पर तो पहुंचेंगे ही पहुंचेंगे लेकिन अवसोच सिर्फ इस बात का होता है कि वो सर फिरा में रास्ते में मिल गया पंदरा मिन्ट हमारी खराब कर गया और उसके कारण हमें एक गंटा डेड़ गंटा लेट पहुंचना पड़ा दैस इस मंच पर मुझे आज एक बहुत जबरदस्त बाद लगी कि ड़क्टर राज ने कहा कि मुझे दिल से ऐसा लगता है मुझे ऐसा लगता है इस मंच पर जितने भी विराजमान साथी होते हैं उनको ऐसा ही लगता है कि परलवाइन ने जो लिखा है परलवाइन विल नेवर एंड उनका भी आदर्श वाक्य है और उसको ही आदार मानते हुए कोई भी व्यक्ति नेगटिव नहीं होता लेकिन दोस्तों समय की एक नजाकत होती है अब समय क्या है कि सिस्टम ने जो हमें डोलर्स डिपी दे दिये हैं डिपी हमारे खत्तों में पड़े हुए हैं हर वेक्ति अमीर है कोई गरीब नहीं है लेकिन दोस्तों वो आगे की देख रहा है कि आगे क्या होगा कि कल मंच पर एक बहुत बड़े लीडर आये थे जिसने भी बुलाए थे जिसके बुलाने पर वो आये थे या अपने आप आये थे मैं कुछ नहीं कहूंगा इस बारे में कल में चुप हो गया था जो बोल रहे हैं मैंने कोश्वाब नहीं दिया कारण क्या था कि कुछ लोग मोके पर चोका मार कर मेला दूटने ही कोशिश करते हैं कि मेला बहुत छिला हुआ है और मेले को दूट लीजिए अपने पकवान अपना सामान बेच दीजिए दोस्तों जब भी किसी आइडियों खोलते हैं जिसमें अब हमने कोनेक्स किया है तो ट्रस्ट वालेट का ड्रस मांगती है यह बात मुझे भी पता है रामप्रेश सर को भी पता है दंपल मेना जी को भी पता है कालरा साथ को भी पता है तो क्या कहें यह डेड़ शोर है आप पहले पचास बिएस डी से आप फ़र्मिंग कीजिए और उसके बाद आपके डीपी होगी चैसा कहें बोल दिया लेकिन हम बोलने वाले होते कौन है हम इस मंच पर सुनते हैं और सभी लिड़ों सुनते हैं कि सिस्टम का एक हाथ कारिये करता है दूसरे हाथ को पता भी लगता पहले हाथ ने क्या किया इतना गुप पर उसे काम होता है अभी 25 तारीक बहुत दूर है हम कैसे इस परल वाइन सिस्टम है दोस्तों 24-37 गंटे पहले हर वेक्ति यह कहता था कि मैं 900 क्रोड का मालिक हूं मैं 1000 क्रोड का मालिक हूं 700 क्रोड का मालिक हूं मैं 1200 क्रोड का मालिक हूं यह आएगा आए 10 दिन में आए महिने में आए 6 महिने में आए 10 साल में एक परिवर्तन सिस्टम ने थोड़ा सा किया उस परिवर्तन से यह बात खुल कर कोई भी नहीं कह रहा क्योंकि उसको अब भी देखना है कि सिस्टम हमें कितने का मालिक बनाएगा दोस्तों दोस्तों पनसो क्रोड हजार क्रोड या अर्वों में लेके जाएगा अब यह देखने लाएका बकाया है अभी तो पर्टी शुरू हुई है दोस्तों अभी तो पर्टी शुरू हुई है समय से पहले हम नहीं कहेंगे जब तक सिस्टम में एक सामान्य समय चल रहा था तब तक जो बाते कई थी वो बाते हम वैसूस करके बोल देते थे अब बोलना रिमर भलाना होगा स्पेकुलेशन करना होगा और वो हमें नहीं करनी चाहिए दोस्तो जितने साथीस मंच पर हैं वो सब साथी जानते हैं इस मंच ने कोई गोशना नहीं की एक अंदेशा जाहेर किया था ऐसा भी हो सकता है मेरा दिल मानता है इस बात के ओपर दोस्तो रिजिटेशन बंद हुआ मैंने कहा था मुझे भी लगा था सबको लगा था यह बंद होगा एक तारिक सिलिटेशन बंद हुआ है हफ्ता पहले हमाई डक्टर राज जी का और धरंपाल मिना जी का चैनल जो चलता है अपना आप अब भी देख सकते हैं दोस्तो यह बात कोई धकी छुपी बात नहीं है यह बात नहीं है यह लगबग लगबग बाइस तारिक का इकिस तारिक का और तेज तारिक का तीन दिन के वीडियो देखें इन्होंने बगाएदर वीडियो डाला हुआ यूटूब के उपर एक का नाम है परलवाइन ज्यान चैनल दूसरे का है डी एवी मोटिवेशन चैनल और तीसरा उसके बाद के जो वीडियो में बाइस साब में डालने हैं रामपरीज जी का उनका भी अपना चैनल चलता है दोस्तों यहां पर कोई यह नहीं बोलके चला गया हां जी हां जी यह कहा था और यह बात बिल्कुल जायज हो गई ये और मंचों का सिस्टम इस मंच पर नहीं चलता जब बोल दिया आज बोल दिया कि आपको DP नहीं मिलेगी DP बंद हो चुकी है DP का नाम ये बदल दिया गया है और DP खतम हो चुकी है और आपको प्यूश मेरे टोकन मिलेगा अगले दिन पता लगा आटो पूल आगे DP में आगे दोस्तों फिर क्या अपनी बात तो रखनी थी अरे सर ने कल ही कह दिया था आटो पूल आएंगे आगे वो प्यूशी मेरे टोकन खतम कर दिया बस दोस्तों यहां रखमों को बटे में करके काटने वाद सिस्टम नहीं है नहीं यहां पर बैलेंसिंग होती है राम पर इस सर भी इस चीज़े गवा हैं और सभी इस चीज़े गवा हैं यह बात बोल ली गई थी कि डिपी में ही आपके अर्टो पूल आएंगे किसी को पता नहीं था दोस्तों मन की बात थी दिल में आया बोल दिया डिपी में आगे तो मैडल के अगदार नहीं बने दोस्तों नहीं हम बेस्ट लीडर बन गए परलवाइन में एक से एक लीडर है एक से एक दुरंदर है दोस्तों जो अपने आपको ये मान ले कि मुझसे उपर कोई नहीं वास्तों में वो जेड ए आर ओ जीरो अग्यानी और जीरो वेक्ती होता दोस्तों जब आदमी इस फिलोस्पी पर चलेगा कि कल और भी बहतर आएंगे मुझसे बहतर कहने वाले तुमसे बहतर सुनने वाले तब वेक्ती कामियाब होगा आगे बहतर सुनने वाले भी आएंगे बहतर कहने वाले भी आएंगे दोस्तों सब अपने अपने काम में लगे हुए हैं किसी की दुकानदारी है किसी की नोकरी है किसी का प्राइवेट वेबसाई है कोई मार्केटिंग करता है कोई फूल टाइम मार्केटिंग करता है दोस्तों जब परमातमाने दर्ती पर उतारा है ये मू लगाया है पेट लगाया है तो इसका जुगार भी बनाया है इसमें दो राए हैं नहीं और मैं तो एक ही बात कहता हूँ अगर कहीं सिस्टम चार दिन थोड़ा तंगी भी दिखा दे तो मैं इस सिस्टम की बदखोई नहीं करूँगा बेचती नहीं करूँगा इसकी हवा नहीं उड़ाऊंगा एक ही बात कहूँगा तुमी ने दर्द दिया है तुमी दबा दोगी तौस्तों मैं एक बात बोलना चाहता हूँ आज की डेट में देश का प्रधान मंतरी देश के कैबिनेट मंतरी जब कहीं जाते हैं तो पबलिक के बीच में प्रोटोकोल तोड़ के गुशते हैं कारण क्या है कि एक एक वैक्ती गण मानने सम्मानने है सबका सम्मान है जो वैक्ती अपने आपकी सुप्रेडिटी दिखाता रहे वो वैक्ती को वैक्ती मत कहें जो हमारे दासर ने आज जो सलोक सुना था ये शामने विद्या न तपो न दानम ज्यानम न शीलम न गुणों न धर्में ते मर्त लोके भुवी वारभूता मनुष्य रूपेन मर्गास चरंती वो वास्तों में दोस्तों हिंदी एक बार दुबारा फिर बता जिता हूं मैं भी ये शामने विद्या जिसके पास न तो ग्यान है विद्या है न तपो न दानम न तप है तप से चेहरे के उपर ते जाता दोस्तों अगर तप नहीं होगा तो तेज नहीं आएगा और तेज नहीं आएगा तो आदमी देखने में चोर लगता दोस्तों आप जम्मर जी पहसान सकते हैं और आप इस बात को जमा के देखें ये शाम न विद्यान तपो न दानम दानम जिसका धन इस लायक नहीं कि वो किसी को दान दे सके किसी को कुछ कर सके जिसको ये शाम न विद्यान न तपो न दानम जिसको इस बात का जियान न न गुनो न धरमे जिसको इस बात का जियान नहीं कि मैं क्या बोल रहा हूँ जिसको बोलने तक कि अकल ना हो बिस ये जियान बहुत जरूरी है ये समाजी जियान का विदारा आता है जिसमें सेहन सीलता नहीं है दूसरे की बात सुन नहीं सकता दूसरे के मुझे तुरंट पेप लगा दो इसको गोड़ी मार दो हिटलर बन जाओ अगर ऐसी सोच के मालिक रहेंगे यानि शील नहीं रहेगा सबाओ तो दोस्तो ये शाम न विद्या न तपो न दानम जानम न सिलम न गुन न धर्म है इसमें कोई गुन हैं गुनों का बरावा हो और धर्म दोस्तो इनसानियत के धर्म को जो न जानता हो इनसान के रूप में भी अपने आप को साबित ना कर पाए तो धर्म का एक थोटा सा परचाई भी ना बन पाए वो व्यक्ति क्या है वो व्यक्ति ते मर्त लोके भुविवार भूता इस मर्त लोक में इस धर्ती के उपर गोमी पर भार के समान है और मनुष्य रूपे इन मर्गाश चरंती मनुष्य के रूप में मर्त के समान एक पसू के समान है दोस्तो आपके पास कुछ भी ना हो अपनी बानी से कम से कम बोलने का लाज़ा तो ऐसा हो कि ऐसी वानी बोलिए मन का आपा खोए औरन को सीतल करे आपो सीतल होए और सास्तर में दोस्तों कहा गया है वानी रस वतियस से यस्षे शरम वति क्रिया लक्षमी दान वतियस से सफलम तस्य जीवितम जीवितम वानी में रस है रस ये नहीं होता ओए तू को है अरे खसी साल का बुड़ा और आप उसको तू कह रहे हो इन चीज़ों का ध्यान रखना है हम किसी के बारे में तो क्या बात करें कोई कैसा मर्जी करेगा जो करेगा वो बरेगा लेकिन हमें इन बातों आद्यान रखना है क्योंकि हम पॉल-कॉल मंद से जुड़े हुए हैं और हमें कोई भी वो काम नहीं करना है जो सब बताए खिलाब हो जो हमें असब्ब्य बनाए है आज बात चल रही थी हमारे पुनित भाई बहुत बढ़िया बात बता रहे थे दोस्तों अभी कैलकुलेशन का दोर नहीं आया है अभी सिस्टम ने ब्रीजिंग करनी है ब्रीजिंग ब्रीजिंग क्या है दोस्तों एक किनारे पर ट्रस्ट वालेट है एक किनारे पर परलवाइन की आईडी है दोनों को जोड़ना है कैसे उनका लेवल लिंक बनेगा ना तो ये आप बना सकते और नहीं मैं बना सकता जिन्होंने फंडिंग करकी है उनका लिंक हो चुका है लेकिन जिनकी फंडिंग नहीं हुई है अभी उनका लिंक बनाना है वो सिस्टम बनाएगा ये कई तरह से बन सकता है बहुत से पहलों पर सिस्टम विचार करेगा आपको BNB की समार्ट चेन का कोई ना कोई एक टोकन कोईन लेना पड़ेगा दोस्तो वो आप दो BSD के लिए आपको सिस्टम काईज़े दो BSD लीजिए उसी से कर लीजिए जितना मरजी PVC मेटा है आपका एडर जनरेट हो जाएग एक तो रास्ता ये है दूसरा रास्ता दोस्तो ये है सिस्टम कहें कि आपको BSD लगाने की दिरूरत नहीं है जैसे आप ट्रस्ट वालेट में इधर से उधर चीज़ डालने के लिए क्या यूज़ करते हैं BNB BP20 आप BNB डाल लीजिए वो भी बाइनेंस की है और उसके मार आफ़त ही आपका एडर्स जनेरेट हो जाए तीसरा सिस्टम ऐसा कर दे कि ये दोनों में से कुछ भी ना करना पड़े वो कैसे होगा कि जैसे आज परल वाइन की आईडी में ट्रस्ट वालेट गाडर्स डलता है शायद सिस्टम ऐसा कर दे कि ट्रस्ट वाइलेट के अंदर परल वाइन की आईडी डिलनी शुरू हो जाए ऐसे भी हो सकता दोस्तों तो मैं इसलिए कह रहा था अभी स्पेकुलेशन का टाइम नहीं है अभी सोचने का टाइम है कि हमने वर्क कैसे करना है कैसे अपने आपको प्रिपेयर रखना है जब सिस्टम कहेगा तब आदेश को तो पलन कर देंगे बहुत सी बाते हैं टेकनिकली दोस्तों आजो करने की नहीं दी मैं यह वे यह वह वाहियात में कर रहा हूं यह आज करने की बाते नहीं है समझे तब होती है दोस्तों जब किसी का कारिया और हम लाट फसाएं तो जो हमारे करने के लाएक काम था वो हमने किया और जो होगा हम करेंगे जो काम सिस्टम के करने के लाइक है हम उसकी वेट करेंगे सिस्टम अपने आप सब कुछ करके देगा और कहेगा अब आप ऐसे करिए तो हम ऐसे करेंगे अपना क्राइटेरिया कभी भी पार कर नहीं करना चाहिए अपने बॉर्डर को कभी करोश नहीं करना चाहिए अपना काम सब को करना चाहिए दोस्तो एक कावत भी है कशप को कशप फबे बिन कशप जूता बाजे दोस्तो जिसका जो काम है उसको वही काम फबता है यह जो काम कर रहे हैं दुकान कर रहे हैं हम उस काम को ही कर सकते हैं अगर हम किसी पटवारी ये काम में जाकर टांग अडाएंगे तो हमें क्या पता जमीनों कैसे मापते हैं एकर क्या होता है कुरूम क्या होता है बीगा क्या होता है कठा क्या होता है तो दोस्तों कुछ चीज़ें ऐसी है और मेरे बाई मैं पुनिजी से भी कहना चाहूँगा अगर मेरी बात उनको लगी हो कि गोपाल जी बीचे मोल गे सब मैं यही बात कहना चाहरा था अब गेंद सिस्टम के पाले में है जब हमारे पास आएगी तो हम की काउट करेंगे आपने मुझे मोका दिया रही बात दोस्तों पीवी सी मेटा की सब पोजिटिव हैं मैं आज एक बात और कहके जाना चाहता हूँ कि मुझे ऐसा लगता है कि जो कुछ लोग कहते हैं परलवाईन तो गई परलवाईन नहीं गई मुझे लगता है दोस्तों उसका एक लोजिक दे करके जाऊंगा मेरा लोजिक आपको गल्त लगे तो मुझे वापिस दे देना सर्मत थे अगर अच्छा लगे तो रख लेना बहुत-बहुत मैं आपका अबारी होंगा दोस्तों दो पैरलर चीज़े हैं आज आप इस चीज़े को नोट कर लें एक तरफ परलवाइन है दूसरी तरफ पीवीसी मेटा है परलवाइन आटो पूल्स ग्रेडिंग सिस्टम के उपर थी और पीवीसी मेटा मार्केट के फलो डिपेंड करता है टोकुन आजो रेट बड़ेगा जो उसके उपर डिपेंड करता है परलवाइन ने अपना 200% दे करके एक बार हमारा इसाब कर दिया है अभी PVC मेटा का बाकी है जो मैंने पुनीज जी को कही थी बात मैं उस बात को दुबार रिपीट करना चाहूंगा मैंने कहा था पुनीज जी हमने जो PVC मेटा में इन्वेस्टमेंट की है दोस्तों परलवाइ अगर मुझे लगता है आज भी परलवाइन को जाना होता परलवाइन को साइड राइन होना होता हमें परलवाइन से परलवाइन को तो दोस्तों मेरा ऐसा मानना है जिस वेक्टिन इदिजन लिए हो इतना मुर्ख नहीं है जहाँ हमारी सोच कज़िसंच महांसे शुरू होती है दोस्तों बलकि उससे भी चार कदम आगे जागे शुरू होती है आगर उसने अपने आपको हमसे दूर करना होता हमें benefit ना देने होते कोई भी हमें कुछ ना हासिल करवाना होता तो PVC Meta का पहले वो platform बनाता उसकी blockchain त्यार करवाता और PVC Meta को अपने पैरों पर खड़ा करके और एक्चेंज दे करके आपको और फिर गाता परलवाईन खतम और आप यहां से जाके काम कीजिए इतना मुर्ख सिस्टम तो परलवाईन भी नहीं है कि बगएर कुछ अक्चेंज बगएर बनाए PVC Meta को अधर में छोड़के और परलवाईन भी खतम कर देगा तो मैं कहता हूँ आप भी विश्वास रखें इंतजार करें अगला काम सिस्टम का है उसको फोलो करें अभी तो पिक्चर शरू हुई है दोस्तों अभी तो पार्टी शरू हुई है मुझे फिर भी ऐसा लगता है और मैं समय की नजाकत को देखते हैं समय काफी ले गया समय काफी ज़्यादा हो चुका सोने का टाइम लोग सो भी गया हुए कुछ लेकिन फिर भी किसी को मेरी बात गल्त लगी हो तो मैं अक्षमा प्रार्थी हूँगा और आप सब को पुने मुझे ध्यान धर्यपुर्व सुनने के लिए सादर अभिनंदन देते हुए नमस्कार प्रणाम चर्णंदन करते हुए अपनी वानी को विराम देता हूँ